Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज अक्टूबर 5 को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस किए जाएँगे। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है जो रिसेंटली नोबेल प्राइज़ मिले हैं केमिस्ट्री के ऊपर, उस पर चर्चा करेंगे। क्वांटम डॉट्स के बारे में बात करेंगे, उससे रिलेटेड जो एप्लीकेशन है उसके बारे में बात करेंगे। आपके प्री के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट ईयर, क्योंकि कार्बन नैनो ट्यूब आपको पूछा जा चुका है। 2022 में आपको नैनो पार्टिकल के बारे में क्वेश्चन आ गया है, ऑल्टरनेट ईयर्स में क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको अच्छे से ये करने की ज़रूरत है, ये प्रिपेयर करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है how do glacial lake outburst flood happen. ये हम लोग डिज़ास्टर मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से एक क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे, क्या रीजंस हैं, क्या होता है ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड और एनडीएमए की क्या-क्या गाइडलाइंस हैं, ये सारी चीज़ें कवर की जाएगी। हमारा लास्ट आर्टिकल है keeping tabs on carbon with an accounting system. ये तीनों आर्टिकल डिस्कस किए जाएँगे। साथ ही आप लोगों का सहयोग की ज़रूरत है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आर्टिकल डिस्कशन। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है how size of the particle changes their behaviour and why that is important. यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया हुआ है और आपके जी एस थ्री मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नैनो टेक्नोलॉजी आपके सिलेबस में क्लियरली दिया हुआ है। मेंस में हर दूसरे तीसरे साल में आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन मेंस में पूछा जाता है। आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है सरकार क्या कर रही है, कौन से मिशन चला रही है, या फिर आपको पूछा जा सकता है कि नैनो टेक्नोलॉजी की क्या एप्लीकेशंस हैं। तो आपको ये हमेशा से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रिपेयर करना है। प्री के पर्सपेक्टिव से भी बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है। 2020 में कार्बन नैनो ट्यूब के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, जो कि नैनो टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट है। 2022 में नैनो पार्टिकल पे क्वेश्चन पूछा गया था, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। और 2024 में हो सकता है आपको क्वांटम डॉट्स के ऊपर क्वेश्चन आए। क्यों क्वांटम डॉट्स, डॉट्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो अब उसके बारे में बात करते हैं। Basically recently Nobel prizes announce हो रहे हैं 2023 ईयर के, और केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज़ दिया गया है। केमिस्ट्री में जो नोबेल प्राइज़ मिला है वो किस कारण मिला है? For the discovery and the synthesis of quantum dots. तो क्वांटम डॉट के सिंथेसिस और डिस्कवरी के लिए नोबेल प्राइज़ मिला है। टोटल तीन साइंटिस्ट हैं जिनको ये नोबेल प्राइज़ दिया गया है। पहले साइंटिस्ट हैं एलेक्सिल इकोमोव, इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है। नेक्स्ट है हमारे लुइस ई ब्रूस, इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला है। और थर्ड हमारे साइंटिस्ट हैं माउंगी जी बावेंडी। ये तीनों लोगों के जो नाम हैं आपके लिए स्टेट पीसीएस और upsc के अलावा जो भी कॉम्पिटिटिव आप एग्ज़ाम दे रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना पड़ेगा किसको मिला है नोबेल प्राइज़ केमिस्ट्री में। टोटल तीन लोग हैं, तीनों के नाम इंपॉर्टेंट है। इवन मेंस में आता है क्वेश्चन, अगर आप नाम लिखते हैं तो उसका जो इम्पैक्ट होगा वो कहीं ज़्यादा होगा, आपको ज़्यादा मार्क्स मिल सकते हैं। इसलिए आप कोशिश करिए नहीं ये नाम अगर आपको ध्यान रह सके तो। अब शुरू करते हैं हमारा आर्टिकल। आर्टिकल शुरू करने से पहले थोड़ा सा बेसिक चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। स्पेशली जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए थोड़ी दिक्कत होती है, जिन्होंने मैथ्स फिज़िक्स नहीं लिया है। तो फिज़िक्स को अगर हम दो भागों में डिवाइड करें, मैक्रो इकोनॉमिक स्केल पर जो हम फिज़िक्स पढ़ते हैं उसको बोलते हैं क्लासिकल फिज़िक्स। और क्लासिकल फिज़िक्स की जब भी बात की जाती है तो आपको नाम याद आता है न्यूटन का, आइजैक न्यूटन। ग्रेविटी वाली जितनी भी चीज़ें हैं, फोर्स है, ये सब हम अपने मैक्रो इकोनॉमिक स्केल मतलब अपनी आँखों से एक्सपीरियंस कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन अगर हम माइक्रो लेवल पर जाएँ, माइक्रोस्कोपिक लेवल पर, सब एटॉमिक पार्टिकल लेवल पर जाएँ, तो हम बहुत सारी चीज़ें नहीं देखते, देख सकते। और उस फिज़िक्स को हम क्या कहते हैं? क्वांटम फिज़िक्स। और क्वांटम फिज़िक्स जब भी आपने ये नाम सुना होगा तो आपको एक नाम हमेशा याद आता होगा, वो है आइंस्टीन का। ठीक है, तो पूरी की पूरी क्वांटम फिज़िक्स थ्योरीज किसने दी थी? बहुत सौ साल लगभग पहले आइंस्टीन के द्वारा दी गई थी, है ना। जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी अगर आपको याद होगा तो, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ये सब किसके द्वारा दी गई थी? आइंस्टीन के द्वारा दी गई थी। तो जब मैक्रो इकोनॉमिक स्केल की बात करें तो क्लासिकल फिजिक्स, और माइक्रो की बात करें तो आ, कौन सी? क्वांटम फिजिक्स। तो क्वांटम फिजिक्स में जो इफ़ेक्ट्स थे, प्रॉपर्टीज़ थी, वो बहुत अलग थी एटॉमिक लेवल पर, और वही चीज़ें बल्कियर लेवल पर, मैक्रो इकोनॉमिक्स लेवल पर, सॉरी मैक्रो मैक्रो लेवल पर बहुत डिफरेंट थी। ठीक है, तो ये चीज़ें डिफरेंस होने के कारण जो है अलग-अलग फिजिक्स में डिवाइड हुआ, ये दो अलग-अलग कंपार्टमेंट बने। अब बात करते हैं जनरल लेवल पर, जो कि मैक्रो लेवल की बात की जाए तो मैक्रो लेवल पर जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो कैसे डिसाइड होती है? इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, प्लस वो इलेक्ट्रॉन्स किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। अगर इलेक्ट्रॉन्स कम हैं या ज़्यादा हैं, इस पे डिपेंड करती हैं चीज़ें। साथ में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं जो खाली हैं, जो कि अपर शेल में हैं, कौन से इलेक्ट्रॉन हैं जो इनसाइड वाली शेल में हैं, ये सारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये आपके एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज़ है वो डिसाइड करती है। ठीक है, अगर हम इसमें बात करें साइज़ की, तो साइज़ का कोई भी इम्पैक्ट नहीं आता है। इसका मतलब क्या है, अगर मैं गोल्ड की बात करूँ और गोल्ड को मैं 100 किलोग्राम गोल्ड को लूँ और इसकी प्रॉपर्टी निकालूँ प्योर एलिमेंट गोल्ड की, तो वो सेम आएगी। और 100 ग्राम अगर गोल्ड को लूँ और उसकी प्रॉपर्टीज़ को देखूँ तो ऑलमोस्ट साइज़ के हिसाब से प्रॉपर्टी नहीं बदलेगी। मतलब जो बल्कियर लेवल है, जो बल्कि सरफेस है, वो उसके जो पार्टिकल्स हैं, जो आउटसाइड पार्टिकल, वो रिएक्ट करते हैं और सेम जो है प्रॉपर्टीज़ आती हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे पार्टिकल होते हैं जो इनसाइड होते हैं और बहुत छोटे लेवल पर वो पार्टिकल जनरली जो बल्कि लेवल पर हम जो भी रिएक्शन करते हैं उसमें वो पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। जब आप इनका साइज़ बहुत छोटा कर देते हैं एकदम नैनो लेवल पर, तो वो जो पार्टिकल हैं, जो इनसाइड पार्टिकल हैं, वो भी क्या करते हैं, अपने जो भी रिएक्शंस होते हैं उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जिसके कारण फिज़िकल और केमिकल प्रॉपर्टी उस लेवल पर इसी एटम की, गोल्ड की ही सेम गोल्ड की प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। एट सब एटॉमिक लेवल ये जो प्रॉपर्टी चेंज होती है उसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं और इसी कारण से ये नैनो टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हुआ है। हम नैनो स्केल की बात करेंगे तो नैनो स्केल का मतलब क्या होता है? नैनो स्केल का मतलब होता है टेन की power of nine metre. Ten one nano scale one nanometre में, ठीक है, टेन की पावर ऑफ नाइन मीटर होता है। इस लेवल पर जब आप साइज़ को छोटा करते हैं तो जो एलिमेंट्स होते हैं उसकी फिज़िकल और केमिकल दोनों प्रॉपर्टीज़ बदल जाती है और यही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं। तो ये सब कब हुआ था? ये सब थ्योराइज तो बहुत पहले हो चुका था, लेकिन फर्स्ट टाइम जो है कब देखा गया? ये 40 साल पहले साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया पहली बार। किसने डिस्कवर किया? एलेक्स एकिमोव ने। जब कॉपर क्लोराइड का नैनो पार्टिकल का उन्होंने ये बिहेवियर देखा, उन्होंने ये बिहेवियर चेंज किया कॉपर क्लोराइड का और उन्होंने उसके बाद नैनो पार्टिकल बनाना शुरू किया। जब नैनो पार्टिकल उन्होंने बनाया तो ये चेंज इन अ बिहेवियर उन्हें पहली बार दिखाई दिया कि बल्कियर पार्टिकल्स और जो नैनो पार्टिकल हैं दोनों में फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट है। इसका मतलब साइज़ बदलने से जो पार्टिकल्स हैं उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो रही है और ये एक बहुत बड़ा जो है डिस्कवरी थी, बहुत रिमार्केबल डिस्कवरी थी। इसी डिस्कवरी को लुइस ब्रूस ने, जो कि अमेरिकन साइंटिस्ट थे, उन्होंने भी यही सारी चीज़ें ऑब्जर्व की। और माउंगी बावेंडी जी जो हमारे थर्ड साइंटिस्ट थे, उन्होंने नैनो पार्टिकल को एफिशिएंटली बनाना, उस मटेरियल को एफिशिएंटली बनाने में बहुत सारा जो है क्या किया था, वर्क किया था, जिसके कारण आसानी से नैनो पार्टिकल बनाए जा सकते थे। नैनो पार्टिकल की बात करें तो इन्हें दो तरीके से प्रोड्यूस किया जा सकता है। एक तो टॉप डाउन अप्रोच हो सकती है, मतलब आप बल्कियर पार्टिकल को स्लाइस करके नैनो लेवल पर लेके जाइए, या फिर बॉटम अप अप्रोच होती है। इसमें आप छोटे-छोटे एटम प्लस मॉलिक्यूल्स को जॉइंट करिए और एक प्रोडक्ट डेवलप करिए। तो इस तरीके से नैनो पार्टिकल बनाए जा सकते हैं। इसी कारण से इनको जो है क्या दिया गया, नोबेल प्राइज़ मिला इसी डिस्कवरी के लिए। अब क्वांटम डॉट्स की बात कर लेते हैं। हमने बात की थी अभी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में कि रिलेटिवली सब एटॉमिक लेवल पर क्या होता है, क्वांटम इफेक्ट शो होते हैं और जिसमें जो एलिमेंट है उसकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी बहुत स्ट्रेंज होती है, बहुत डिफरेंटली होती है हमारे बल्कियर लेवल पर, मैक्रोस्कोपिक लेवल पर। लेकिन जब आप क्वांटम की बात करें, क्वांटम डॉट की या नैनो लेवल की, तो नैनो लेवल का जो साइज़ है नैनो पार्टिकल्स का, वो एटॉमिक साइज़ से कहीं ज़्यादा बड़ा है। इसका मतलब एक नैनो पार्टिकल की अगर बात करें तो इसके अंदर मिलियंस ऑफ एटम्स आ सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप सब एटॉमिक लेवल पर तो समझ में आता था कि क्वांटम इफेक्ट्स हो रहा है, लेकिन नैनो लेवल पर कैसे हो रहा है, ये बात हमें समझने की ज़रूरत है। 1930 में पहली बार इस चीज़ को थ्योराइज़ किया गया था। 1930 में फर्स्ट टाइम ये थ्योराइज़ किया गया था कि नैनो लेवल पर भी क्या हो सकता है, क्वांटम इफेक्ट शो हो सकते हैं। अब उसका कारण समझने की कोशिश करते हैं। 1930 में जो थ्योराइज़ किया था उसके पीछे का कारण क्या था। जनरली हम बात करें तो जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं रिलेटिव टू, अ, न्यूट्रॉन्स या न्यूक्लियस की बात की जाए, ठीक है, तो न्यूक्लियस कहाँ होता है, बीच में होता है और उसके आसपास जो है इलेक्ट्रॉन रिलेटिवली मूव कर रहे होते हैं और बहुत ही एम्प्टी स्पेस में मूव कर रहे होते हैं, बहुत दूर दूर डिस्टेंस होता है। लेकिन जब आप इस पार्टिकल को क्या करें, इस छोटा करना चालू कर दें, इस बल्कियर को नैनो स्केल तक लेकर आएँ, तो ये पार्टिकल क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ हो जाता है। और बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ होने के कारण जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ हो जाते हैं, उनके बीच का डिस्टेंस बहुत कम हो जाता है, ट्रैप में एकदम फंस जाते हैं वो, और फिर उस वक्त जो है वो क्वांटम इफ़ेक्ट शो करते हैं। तो क्वांटम लेवल पर क्या हो रहा है, quantum effects, sorry nano level पर क्वांटम इफेक्ट्स शो होने का रीज़न क्या है, बहुत ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो स्क्वीज़ हो जाते हैं ट्रैप में, जैसे कि it's a like it's a kind of jail, है ना। जैसे कि क्वांटम डॉट की बात करें तो वो जेल की तरह है जिसमें सारे छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉन क्या हैं, ट्रैप हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, क्वांटम इफेक्ट शो करते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, क्वांटम डॉट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा आपके लिए प्रीलिम्स की बात की जाए तो, ठीक है। क्वांटम डॉट्स क्या है, man made nano scale particles हैं। इसका मतलब अगर आपको क्वेश्चन पूछते हैं कि quantum dots are naturally found nano scale particles, तो ये क्या होगा, ये जो ऑप्शन है ये गलत होगा, नेचुरली फाउंड नहीं होते हैं। It can only be made by man, है ना, आर्टिफिशियली इसे डेवलप किया जा सकता है, नेचुरली ये फाउंड नहीं होते हैं। ये आपके लिए की पॉइंट है, यहीं आपको क्वेश्चन फंसा के पूछा जा सकता है। तो ये आपको याद रखना है कि it's a man made, that's it. इसके अलावा इसमें और कुछ चीज़ें हैं नहीं। अब बात करते हैं डिस्कवरी की कि किस तरीके से डिस्कवरी की गई थी। उतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं आपके लिए, पर फिर भी आर्टिकल में दिया हुआ है तो बात कर लेते हैं कि किस तरीके से जो है डिस्कवरी की गई थी, ठीक है। One of the most noticeable special properties of the nano particle become evident when they interact with light. The colour of any material depend on the wavelength of the light spectrum absorbed और रिफ्लेक्ट बाय द मटेरियल, ठीक है। तो अगर आप किसी भी एलिमेंट्स की या किसी भी मटेरियल के कलर की बात की जाए, फॉर एग्जांपल एप्पल की बात करते हैं, एप्पल रेड कलर का होता है, है ना। यह हमें कैसे दिखता है, रेड। एक्चुअली में रेड कलर का एप्पल होता नहीं है। जब इस पर लाइट आती है तो सारी लाइट ये क्या करता है, एब्जॉर्व कर लेता है, एक्सेप्ट रेड। रेड क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है। जो रिफ्लेक्ट करता है वो हमारी आँखों को दिखाई देता है, इसलिए हमें ये रेड जो है कलर एप्पल का परसीव होता है। अगर मैं इसमें है ना एक, एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट डेवलप करूँ और एप्पल को वहाँ रखूँ और ब्लू लाइट जो है सिर्फ क्या की जाए, इसको भेजी जाए, ब्लू लाइट ये क्या करेगा, एब्जॉर्व कर लेगा। और चूंकि ये ब्लू लाइट एब्जॉर्व कर लेगा तो मुझे एप्पल कैसा दिखाई देगा, रेड दिखाई देगा क्या, नहीं देगा। सिर्फ ब्लू लाइट गई है तो आपको ये कैसा दिखाई देगा, ब्लैक दिखाई देगा। ब्लैक होल को ब्लैक होल किस लिए कहा जाता है, क्योंकि जितनी भी लाइट उसमें जाती है सारी एब्जॉर्ब होती है, तो हमको कुछ दिखाई नहीं देता, अंधेरा दिखता है, इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं, ब्लैक होल बोलते हैं। तो कोई भी जो है मटेरियल है उसका कलर किसके ऊपर डिपेंड करता है, जो वेवलेंथ है of the light spectrum absorb और रिफ्लेक्टेड। जो एब्जॉर्ब हो जाएगी वो हमें दिखाई नहीं देगी, जो रिफ्लेक्ट होगी वो हमें दिखाई देगी। ये आपके लिए इतना बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बेसिकली पता होगा ही, पर फिर भी ज़रूरी था बताना एक बार, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है नैनो पार्टिकल की, ठीक है। इसी में बात कर रहे हैं जो कलर है उसकी, ठीक। तो eco Ekimov was working with coloured glass tinted copper chloride when notice something special. उन्होंने क्या किया, हीट करना चालू किया मोल्टन ग्लास को बहुत हाई टेम्परेचर, उसके बाद उसको कूल किया, तो क्रिस्टल ऑफ कॉपर क्लोराइड जो थे वो डिफरेंट साइज़ के जो क्रिस्टल थे वो जमा हो गए, और जब उन पे देखा गया लाइट मार करके तो वो जो लाइट थी वो डिफरेंट डिफरेंट कलर अलग-अलग एरिया में दिखाई देने लगे। तो समझ में नहीं आया कि ये डिफरेंट कलर क्यों आ रहे हैं। तो उनको पता चला जो स्मॉल पार्टिकल थे, जो स्मॉल साइज़ के पार्टिकल्स थे वो अलग लाइट शो कर रहे थे, क्योंकि वो अलग वेवलेंथ पे अलग जो है क्या कर रहे थे, लाइट्स एब्जॉर्व कर रहे थे, ठीक है। डिफरेंट वेवलेंथ पे सेम मटेरियल डिफरेंट साइज़ में अलग-अलग जो है क्या कर रहा है, एब्जॉर्व कर रहा है लाइट, उसके कारण अलग-अलग लाइट्स दिखाई दे रही है। इसका मतलब क्या हो रहा है, अभी तक के जो साइज़ है, है ना, क्वांटम डॉट का साइज़, अगर क्वांटम डॉट का साइज़ बढ़ाते जाए तो क्या होगा, उसके जो वो होंगे लाइट जो उसमें निकलेगी वो अलग-अलग हो जाएगी। जो सबसे छोटा है उससे ब्लू लाइट निकलती है, उससे बड़े में ग्रीन और सबसे बड़े में रेड। इस तरीके से क्वांटम साइज़, जो क्वांटम डॉट है उसके साइज़ के ऊपर क्या हो रहा है, हमारी जो लाइट है वो क्या हो रही है, बाहर आ रही है, वो लाइट जो है फ्लोरोसेंस हो रहा है, जो फ्लोरोसेंस फेनोमेना है वो हो रही है। ठीक है, तो ये बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा। और यही जो है इसका स्पेशल प्रॉपर्टी है क्वांटम डॉट की, और यही इसी के कारण इसके जो है क्या है हमारे सबसे ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं। ठीक है, कैसी एप्लीकेशन है, क्यू एल ई डी आपने सुना होगा टीवी, ये क्या है, क्वांटम एल ई डी। ठीक है, तो जितनी भी टेलीविजन्स हैं, कंप्यूटर स्क्रीन है, उसमें आने वाले समय में क्यू एल ई डी से उसे रिप्लेस किया जाएगा। ये बहुत ही जो है क्या है एडवांस टेक्नोलॉजी है, इसमें क्वांटम डॉट का यूज़ होता है। ये क्या है, capable of emitting all colour depending on the size. सारे कलर जनरली अगर आप बात करें किसकी, एलसीडी वगैरह की, जो एलईडी है उनकी, तो वो हमारे ह्यूमन के जो सेंसेस में परसीव होने वाली लाइट्स हैं, कलर्स हैं, उससे सिर्फ वन थर्ड जो है कलर क्या करते हैं, शो करते हैं। लेकिन अगर आप बात करें क्यू एल ई डी की, तो वो पूरे के पूरे कलर क्या कर सकते हैं, हमारे जो ह्यूमन आई है परसीव कर सकती है, वो सारे कलर एमिट कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द साइज़, है ना। अगर क्वांटम डॉट के साइज़ की बात की जाए तो उससे क्या होगा, हमें बहुत बेहतर हाई डेफिनेशन टीवी मिलेंगे, ब्राइटर और कलरफुल डिस्प्ले मिलेंगे। ठीक है, तो क्यू एल ई डी आपके प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, L E D versus Q L E D, इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं कैंसर ट्रीटमेंट की। ठीक है, तो क्यू डॉट जो है special opto electronic property show करता है, जो कि अभी हमने बात की, अलग-अलग साइज़ में अलग-अलग वेवलेंथ एब्जॉर्ब होती है और अलग-अलग लाइट शो होती है। ये जो फ्लोरोसेंस इमेजिंग है, ठीक है, ये क्वांटम डॉट्स में ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हम क्वांटम डॉट्स को क्या करते हैं, इंजेक्ट कर देते हैं बॉडी में। जब वो कैंसर सेल से क्या होता है, एनकाउंटर होता है, तो उसके साथ अटैच हो जाता है। और जब आप लाइट को शाइन करें, है ना, अगर आप फ्रीक्वेंसी बदल बदल के, है ना, डिफरेंट फ्रीक्वेंसी की, आप सर्टेन फ्रीक्वेंसी की क्या करें, लाइट को शाइन करें, तो वहाँ पर लाइट अप हो जाएगा, जहाँ पर हमारा क्वांटम डॉट क्या होगा, अटैच हो चुका होगा। और टारगेटेड क्या होगा, डॉक्टर को पता चल जाएगा कि कौन सी सेल्स है जहाँ पर क्या है, जहाँ पर कैंसर है, और उसको ट्रीट करने के लिए सिर्फ उसी को टारगेट किया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है बायोमेडिकल साइंस में। इसके अलावा बायोसेंसर्स की तरह काम करता है, ठीक है। उसके बाद M R I, C T scan, इन सारी चीज़ों को भी क्या कर सकता है, एडवांस लेवल पर लेके जा सकता है। सोलर सेल में भी हायर एफिशिएंसी से हम क्वांटम डॉट्स को यूज़ कर सकते हैं। ये सब इसकी क्या हो जाएगी, इसकी एप्लीकेशंस हो जाएगी। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एप्लीकेशंस। डायरेक्टली आपको क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है। होपफुली आपको सारी चीज़ें इसमें समझ में आ गई होगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है disaster in Sikkim, how do glacier lake outburst flood happen. यह आर्टिकल indianexpress में आए हैं, आपके जी एस थ्री मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपको डिज़ास्टर मैनेजमेंट से आते हैं।
आपको एक डिज़ास्टर पूछा जाता है, साथ ही में उसकी डेफिनेशन के साथ कॉजेज़ पूछे जाते हैं और आपको एनडीएमए की गाइडलाइंस भी पूछी जाती है। इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। आपको कई क्वेश्चन इस तरीके से आ चुके हैं, जैसे अर्थक्वेक के बारे में पूछ चुका है, फ्लड्स आ चुके हैं, अर्बन फ्लड आ चुका है, लैंडस्लाइड आ चुका है। जो नहीं आया है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है 2024 में और बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी है कई सालों से, वो है G L O F, glacial lake outburst flood. इसके बारे में हम पूरा का पूरा मेंस का क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे, क्या होता है, क्या कॉजेज़ हैं इसके आने के, और साथ ही में एनडीएमए की जो गाइडलाइंस हैं वो भी हम प्रिपेयर करेंगे जी एल ओ एफ के बारे में। पूरा मेंस क्वेश्चन 2024 के लिए प्रिपेयर किया जाएगा। साथ साथ आपको प्रीलिम्स का एस्पेक्ट जो इसमें दिया हुआ है वो भी कवर करेंगे, एक प्री का क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। अब शुरू करते हैं आर्टिकल के बारे में। तो आर्टिकल क्या है? साउथ लोनाक लेक जो कि ग्लेशियल लेक है, कहाँ पर? At least at a height of 17,000 feet, ठीक है, 17,000 फीट की हाइट पर एक ग्लेशियल लेक है जिसका नाम है साउथ लोनाक लेक। ये लेक कहाँ पर है? North western part of Sikkim. यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हुई है जिसके कारण डाउनस्ट्रीम एरिया में क्या हुआ है, फ्लैश फ्लड्स आ गए हैं। इसके कारण क्या हुआ है, लगभग लगभग आठ लोगों की डेथ हो चुकी है। 48 लोग ऐसे हैं जो अभी भी मिसिंग हैं, उसमें 22 आर्मी पर्सनल हैं जो कि अभी भी मिसिंग हैं। साथ ही में जो पानी है, ये ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड होने के कारण क्या हुआ है, तीस्ता में पानी भर चुका है। लगभग चार ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर बहुत ज़्यादा जो है तीस्ता का लेवल भी बढ़ गया है, डेंजरस लेवल पर आ चुका है। अब बात करते हैं ग्लेशियल लेक्स की। ग्लेशियल लेक एक्चुअल में होते क्या हैं? अगर ग्लेशियल लेक समझ में आ जाएंगे तो ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड समझ में आ जाएगा। तो glacial lake is a large bodies of water that are set in front of, on top of और बीनीथ अ मेल्टिंग ग्लेशियर। क्या होता है जनरली जो ग्लेशियर्स माउंटेन्स होते हैं वो पिघल करके जो पानी होता है वो आसपास के एरिया में जमा हो जाता है। अगर मान लीजिए सामने जमा हो गया है तो जो लेक बनेगी उसको हम क्या कहते हैं, ग्लेशियर लेक कहते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि जो हमारा माउंटेन है उसके ऊपर एरिया में भी पानी जमा हो जाए तो इसको भी हम ग्लेशियर लेक कहेंगे, या फिर नीचे अगर बीनीथ इस माउंटेन क्या हो जाए, पानी जमा हो जाए तो वो भी ग्लेशियर लेक कहलाएगी। तो क्या होती है glacier lake? Large water bodies that sit in front of, on top of और बीनीथ अ मेल्टिंग ग्लेशियर। ठीक है, तो कहाँ कहाँ हो सकती है? फ्रंट में हो सकती है, टॉप में हो सकती है, या फिर बीनीथ हो सकती है। कहाँ पर? ग्लेशियर माउंटेन के, या जो माउंटेन जिसमें मेल्टिंग हो रहा है ग्लेशियर्स का, उन सारे माउंटेन से जो पानी आ रहा है उसको बेसिकली जो वाटर बॉडी बन रही है उसको हम क्या कहते हैं, ग्लेशियल लेक्स कहते हैं।
अब बात करते हैं कि इसकी डैमिंग कैसे होती है। हम लोग जो डैम बनाते हैं उससे क्या करते हैं, पानी रोकते हैं। तो इसमें पानी कैसे रुकता है, नेचुरल तरीके से इसमें पानी रुकता है, ठीक है। जनरली डैम्ड बाय कैसे होता है, अनस्टेबल आइस और sediment compose of loose rocks and debris. यही एक चिंता का विषय भी है क्योंकि जो आइज़ है वो अनस्टेबल आइज़ होती है। जैसे कि यहाँ पर है, अगर ये जो एरिया है ये बेसिकली अनस्टेबल एरिया रहता है जो मेल्ट कर रहा है, है ना, और ये मेल्ट होते होते यहाँ पर पानी जमा हो रहा है आसपास के एरिया में, और इसी से क्या हुआ है, ये डैम मतलब रुका हुआ है, ये पानी रोका गया है किसी के द्वारा, अनस्टेबल आइस के द्वारा आसपास के एरिया में। और भी जो रॉक्स होते हैं, डेब्रीज होते हैं, जो लूजली हेल्ड रॉक और डेब्रीज होते हैं आसपास के एरिया में, वो भी इसको क्या करते हैं, बांध का काम करते हैं, रोक कर रखते हैं, ठीक है। इसलिए ये बहुत ज़्यादा डेंजरस भी हो जाता है। जैसे ही अगर ये लेक की जो वॉल है वो क्या करे, ब्रीच हो जाए, तो बहुत तेज़ी से क्या होगा, पानी जितना भी यहाँ पर जमा हो रखा है ये पानी बहुत ज़्यादा जो है अमाउंट में निकल के बाहर आएगा। और इतना ज़्यादा अगर पानी एकदम से आता है तो क्या होते हैं, फ्लैश फ्लड्स आ जाते हैं, और जो डाउनस्ट्रीम एरिया है वहाँ पर फ्लड आ जाएगा। और इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड। अब इसके कॉजेज़ समझ लेते हैं, और ये कोई ऐसे छोटा मोटा नहीं होता है, ये बहुत बड़े एरिया में होता है, ठीक है। अगर आप लो, लोनाक लेक की बात करें, साउथ लोनाक लेक की, तो पहले एक सौ अड़सठ हेक्टेयर में फैला हुआ था। अभी जो कि यहाँ पर क्या हुआ है, फ्लैश फ्लड आ गए हैं, है ना, ये जितना पानी था सब बाहर आ गया है, तो ये टोटल सिक्सटी हेक्टेयर का रिड्यूस हो चुका है। हंड्रेड हेक्टेयर का जो वॉल्यूम ऑफ वाटर है वो सारा का सारा कहाँ चला गया है, डाउन स्ट्रीम एरिया में, उसी के कारण फ्लैश फ्लड्स आए हैं, ठीक है। तो ये कोई नॉर्मल होते नहीं है, ऐसे छोटा मोटा वाटर बॉडी नहीं होती है, बहुत बड़ी वाटर बॉडी होती है। वन सिक्सटी हेक्टेयर मतलब बहुत बड़ा एरिया होता है, ठीक है। तो इस लेवल की जो वाटर बॉडीज़ हैं, अगर उसका पानी एकदम से आएगा तो पूरे के पूरे एरिया में पानी भर जाएगा, फ्लैश फ्लड्स आएंगे, इसी को हम जी एल ओ एफ कहते हैं। अब इसके कॉजेज़ समझ लेते हैं कैसे होता है। बेसिकली इसके कॉजेज़ क्या हैं, जो जिस चीज़ से ये बंधा हुआ है, है ना, जिससे डैम्ड है, अगर वो चीज़ें क्या हो जाए, ब्रेक हो जाए, तो क्या होगा, सारा का सारा पानी नीचे आएगा और फिर फ्लड आ जाएंगे। तो उस चीज़ों के ब्रेक होने के अगर आप कॉजेज़ बता दें तो अपना क्या हो जाएगा, जी एल ओ एफ के कॉजेज़ आ जाएंगे। जैसे कि अर्थक्वेक, अर्थक्वेक आया, जो आसपास की आइट्स आइस है जो कि अनस्टेबल है वो टूटी, पूरा पानी बाहर, तो अर्थक्वेक रीज़न हो गया। हैवी रेनफॉल, जो जिस कारण से साउथ लोनाक लेक में रेनफॉल आए, सॉरी फ्लड आया है, वो क्या है, हैवी रेनफॉल है। बहुत ज़्यादा अगर रेनफॉल हो जाती है तो पानी एक्स्ट्रा जमा हो जाएगा, आसपास के एरिया को क्या करेगा, पुश करेगा, प्रेशराइज करेगा, और फिर ये आइस होगी वो क्या होगी, वो टूट जाएगी, और जैसी ये आइस टूटी वैसी ही फ्लैश फ्लड। थर्ड है आइस एवलांच। आइस एवलांच के बारे में तो हम जानते ही हैं, है ना, जो बहुत बड़ा आइस का मास है वो स्लोप के थ्रू क्या होता है, नीचे की तरफ गिरता है। अगर ये आइस एवलांच जिसके थ्रू ये डैमिंग हो रखी है वो आइस एवलांच हो जाएगा तो पूरा का पूरा पानी क्या होगा, नीचे की तरफ आ जाएगा। तो ये तीन रीजंस होंगे। होपफुली आपको तीनों रीज़न समझ में आ गए हैं। अब एनडीएमए की जो गाइडलाइंस है उनके बारे में बात करते हैं। हमारी एनडीएमए की जो फर्स्ट गाइडलाइन है वो है आइडेंटिफाइंग पोटेंशियल डेंजरस लेक। सबसे पहले तो हमें वनरेबल एरियाज़ और जो लेक्स हैं जो कि बहुत डेंजरस लेवल पर है उसको आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है, तभी तो हम जो है वहाँ पर प्रिकॉशियस जो स्टेप्स हैं वो ले पाएंगे। तो सबसे पहला स्टेप तो हमारा क्या होता है कि जो पोटेंशियल डेंजरस एरिया है उसको मैप कर लिया जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम उसमें टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे ताकि उन वाटर बॉडीज़ को हम डिटेक्ट कर सकें उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं रियल टाइम में, तभी तो हमारे लिए आसानी होगी कि हम जो पोटेंशियल हज़ार्ड है उससे डील कर पाएँ। इसके साथ साथ हम चैनलाइजिंग पोटेंशियल फ्लड, जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो क्या है, हमारा जो पोटेंशियल फ्लड मतलब अगर हम देख पा रहे हैं कि रियल टाइम में वाटर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है तो हम क्या करेंगे, उसमें जो वाटर बढ़ रहा है उसको रिमूव करने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जांपल आप टनल बना सकते हैं टू रिमूव वाटर, ठीक है, हालांकि ये बहुत एक्सपेंसिव होगा लेकिन ये एक तरीका है। उसके बाद बात करते हैं आपको नेक्स्ट क्या करना है, आपको ऐसे जो वनरेबल एरिया हैं जो आपने पोटेंशियली ढूंढा है उस जगह कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को बैन करने की ज़रूरत है, नहीं तो है ना बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो जाएंगे। कैसे? क्योंकि इस एरिया में अगर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होती है तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ें ब्रेक करनी पड़ती है, उससे हो सकता है कि अर्थक्वेक आ जाए। तो ये सब सारी चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है, बैन करने की ज़रूरत है और एक यूनिफॉर्म कोड लाने की ज़रूरत है इन सारे एरिया में कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के लिए। नेक्स्ट हमारा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है एनहांसिंग अर्ली वार्निंग सिस्टम। ये तो आपको पता ही है, मिटिगेशन के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, मिटिगेशन मेजर है। और अर्ली वार्निंग सिस्टम जनरली जो जी एल ओ एफ है उसके लिए इतना ज़्यादा डेवलप नहीं है, तो इस पे जो है आर एन डी करने की ज़रूरत है। और अगर हमारा नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट की बात की जाए तो हमारा लास्ट पॉइंट क्या है, ट्रेनिंग लोकल मैन पावर। जो लोग आसपास रह रहे हैं उस एरिए में उनको जो है कैपेसिटी बिल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि वो इस हज़ार्ड को हैंडल कर सकें, ठीक है। मॉक ड्रिल्स वगैरह करना, करवाना चाहिए, अवेयरनेस बढ़ानी चाहिए, कम्युनिटी का जो पार्टिसिपेशन है वो करवाना चाहिए, क्योंकि वही लोग रियल टाइम में इसे फेस करेंगे। इसलिए ये सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है काय का, डिज़ास्टर मैनेजमेंट को, डिज़ास्टर मैनेजमेंट में है ना लोगों को तैयार करना, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मूव होता है, ठीक है। तो होपफुली आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब हमारा एक जो प्रीलिम्स वाला क्वेश्चन है वो मैं बता देता हूँ। साउथ लोनाक और Chorabari Tal lake are currently in the news, ठीक है। चोराबारी ताल लेक उत्तराखंड में है और साउथ लोनाक लेक जो कि कहाँ पर है, सिक्किम में। आपको डायरेक्टली ऐसे भी पूछा जा सकता है, साउथ लोनाक सिक्किम, चोराबारी ताल लेक उत्तराखंड और एक आध और lake Wular lake Jammu and Kashmir. अब आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वन ओनली टू थ्री, ठीक है, तो they this lakes are recently in the news are salt lake, glacial lake, brackish lake और क्रेटर लेक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ग्लेशियल लेक हो जाएगा। 2013 के जो फ्लड आए थे, फ्लैश फ्लड्स उत्तराखंड के, वो किसके कारण आए थे? चोराबारी ताल लेक जो कि ग्लेशियल लेक है, है ना, जी एल ओ एफ के कारण ही आए थे। इस जगह पे क्या हुई थी? जी एल एफ मतलब ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड हुआ था, उसी के कारण उत्तराखंड में 2013 में फ्लड्स आए थे। ठीक है, तो ये चोराबारी ताल लेक और south Lhonak lake both are glacial lake, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट प्री के पर्सपेक्टिव से हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा आर्टिकल था, प्री और मेंस दोनों एस्पेक्ट। हमारा आज का लास्ट आर्टिकल है keeping tabs on carbon with an accounting system. यह आर्टिकल thehindu में आया है, जी एस थ्री मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और आपका क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड इशू आता है तो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको इसमें एक सॉल्यूशन दिया है, वो आप अपने नोट्स में ऐड ऑन कर सकते हैं। आर्टिकल में कहा है कि अगर इंडिया जो है डेवलप करती है नेशनल कार्बन अकाउंटिंग सिस्टम, तो जो क्लाइमेट चेंज का इशू है उसे एड्रेस किया जा सकता है। अब नेशनल कार्बन अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है वो आर्टिकल से समझेंगे। आर्टिकल शुरू किया गया है, उसमें बात की गई है जो क्लाइमेट चेंज है वो क्या है, पॉली क्राइसिस है। पॉली क्राइसिस का मतलब क्या होता है? पॉली मीन्स मल्टीपल। इसका मतलब जो क्लाइमेट चेंज है उसके इम्पैक्ट एक सेक्टर में नहीं है, मल्टीपल सेक्टर में है और सारे इंटरकनेक्टेड हैं। जैसे कि इसमें बात की गई है, it encompasses the physical impact of climate change, जैसे कि rising temperature, sea level rise, extreme weather event. उसके अलावा सोशल इम्पैक्ट हो गया, इकोनॉमिकल हो गया, पॉलिटिकल चैलेंजेस हो गए, ये सारे इम्पैक्ट क्या हैं क्लाइमेट चेंज के हैं और अलग-अलग सेक्टर्स में अलग-अलग इम्पैक्ट हैं। पॉली जो क्राइसिस है उसका सबसे बड़ा इशू क्या होता है ना, जब आप एक सेक्टर को एड्रेस कर रहे होते हैं तो दूसरे सेक्टर में एक में कम होता है लेकिन दूसरे सेक्टर में ये चैलेंज बढ़ जाता है। कैसे बढ़ जाता है, आपको परफेक्ट एग्जांपल देता हूँ मैं इसका, ईवी का। हम क्या कर रहे हैं, ईवी के थ्रू व्हीकल से जो पॉल्यूशन है उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं। जो व्हीकल से होने वाला पॉल्यूशन है उसको कम करने के लिए हमने ईवी में स्विच किया, जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल है। अब इलेक्ट्रिकल व्हीकल बनाने के लिए आपको एक चीज़ तो पता ही है कि क्रिटिकल मिनरल बहुत ज़्यादा लगता है। क्रिटिकल मिनरल थ्री टाइम्स से फाइव टाइम्स अगर मान लीजिए लग रहा है, तो आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, माइनिंग करनी पड़ेगी। और माइनिंग करेंगे तो आपका जो पॉल्यूशन होगा वो बढ़ जाएगा। तो क्या हो रहा है, आपने व्हीकुलर जो पॉल्यूशन है उसको तो कम कर दिया, पर जो माइनिंग वाला पॉल्यूशन है वो बढ़ गया। तो ओवरऑल क्या हुआ, पॉल्यूशन एक जगह कम हुआ और दूसरी जगह बढ़ गया। तो it's a kind of zero sum game, तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। इसलिए इस आर्टिकल में बात की गई है और जो आप जनरली कंक्लूजन में भी लिखते हैं कि क्लाइमेट चेंज जैसे क्राइसिस को डील करने के लिए हमें होलिस्टिक अप्रोच की ज़रूरत है, डेवलप करने की ज़रूरत है।
होलिस्टिक अप्रोच का मतलब क्या होता है? Which takes into account the diverse perspective and prioritize different stakeholder. जो अलग-अलग पर्सपेक्टिव को क्या करते हैं, उनके व्यूज़ को अकाउंट में लेते हैं और डिफरेंट स्टेक होल्डर्स की जो प्रायोरिटीज़ है उसको भी अकाउंट में लेते हैं। साथ में इंश्योर करते हैं कि रेजिलियंस, इक्विटी और जस्टिस क्या रहे, ये इंश्योर हो सके जो भी आप सॉल्यूशंस क्या कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं। ये हमारा क्या होगा, कंक्लूजन। जब भी आप क्लाइमेट चेंज का लिखेंगे आंसर तो इसमें गवर्नमेंट को क्या करने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है, ये ये मेजर्स ले रही है, लेकिन सरकार की जो अप्रोच है वो क्या होनी चाहिए, होलिस्टिक होनी चाहिए, ताकि जो डाइवर्स पर्सपेक्टिव है उसको अकाउंट में लिया जा सके और वो क्या इंश्योर कर सके, इक्विटी एंड जस्टिस। इस तरह का कंक्लूजन आप अपने क्लाइमेट चेंज में लिख सकते हैं, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। इस पे जो होलिस्टिक सॉल्यूशन की बात की गई है वो मेनली क्या है, उसमें ये बात की गई है कि हमें जो कार्बन है उसका रियल टाइम में अकाउंट बनाने की ज़रूरत है कि कितना कार्बन पर इंडिविजुअल या पर हाउस होल्ड या पर कॉरपोरेट कितना जो है carbon green house gas emission कर रहा है और कितना जो है सिंक इन हो रहा है। इसका मतलब आउटफ्लो कितना है और इनफ्लोस कितना है। अगर मैं कार्बन अकाउंटिंग करना शुरू कर दूं और इस तरीके से मैं रियल टाइम में कितना कार्बन जो है, है outside green house gas emission हो रहा है और कितना सिंक इन हो रहा है, मतलब हम क्या-क्या चीज़ें यूज़ कर रहे हैं जिससे कार्बन ग्रीन हाउस जो एमिशन है वो कम हो रहा है, तो ये अगर मैं कैलकुलेट करना शुरू कर दूँ तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा क्लाइमेट चेंज को क्या करने के में, एड्रेस करने में। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, अकाउंट करने के लिए आपको कार्बन मेजर भी तो करना पड़ेगा। आप कार्बन मेजर कैसे करेंगे? तो सबसे पहली स्टेप क्या है यहाँ पर, मेजरमेंट। जब तक कि जिस चीज़ को अकाउंट नहीं किया जा सकता, जिसको मेजर नहीं किया जा सकता, मतलब आप अकाउंट तो उसी को कर सकते हैं ना जिसको मेजर किया जाए। अकाउंटिंग के मतलब क्या बात हो रही है, कितना आया और कितना गया, इनफ्लो और आउटफ्लो। जैसे मनी में होता है इतना रेवेन्यू हुआ और इतना एक्सपेंडिचर, और फिर बाद में हम कैलकुलेट करते हैं। उसी तरीके से कार्बन अकाउंट बनाने की बात की जा रही है, कार्बन अकाउंट बुक्स डेवलप करने की बात की जा रही है। अगर ये कार्बन अकाउंट बुक्स डेवलप हो जाती है तो उससे बहुत बेनिफिट होगा और इंडिया जो है क्लाइमेट चेंज जो, जो इशू है उसको एड्रेस करने में बहुत हेल्प हो सकती है। इसके लिए इसमें कहा गया है क्लियरली कि हमें जो मेथडोलॉजी दी हुई है वो कौन सी दी हुई है, वो ऑलरेडी अकाउंटिंग मेथडोलॉजी दी है जो कि ऑक्सफोर्ड ने डेवलप किया है, किसके द्वारा, कार्तिक रमन्ना के द्वारा। और वो बेसिकली कार्बन बैलेंस शीट बनाने के लिए कॉरपोरेट लेवल पर है ना, वो बहुत हेल्पफुल है। इंडिया को इसी तरीके की का, national carbon accounting system develop करने की ज़रूरत है। इसी तरीके की जो मेथडोलॉजी है जिससे कॉरपोरेट लेवल पर अकाउंटिंग बुक्स बनाई जा रही है, उसी तरीके से हमें नेशनल लेवल पर क्या चाहिए, एक अकाउंटिंग सिस्टम चाहिए जिससे हम सबका कार्बन इनफ्लो, सबका मीन्स इंडिविजुअल से लेकर के नेशनल लेवल तक के हम लोग क्या करें, हम लोग कैलकुलेट कर सकें कि कार्बन रियल टाइम में कितना इनफ्लो हो रहा है और कितना आउटफ्लो हो रहा है। अब इससे होगा क्या, इससे बिल्कुल बहुत ज़्यादा रिवॉल्यूशन आ सकता है। किस तरीके से आ सकता है, जैसे कि आप इनकम टैक्स भर रहे हैं, कितना पैसा आया कितना पैसा गया और जो प्रॉफिट हुआ उस पर सरकार आपके टैक्स ले रही है। पूरा पब्लिक फाइनेंस किस पे डिपेंड करता है, टैक्स रेज करने से। जो पब्लिक फाइनेंस है वो बेसिकली एक्सपेंडिचर किया जाता है सरकार के द्वारा, और वो पैसा कहाँ से आता है, टैक्स से। और टैक्स कहाँ से मिलता है, अगर हम टैक्स जो है कैलकुलेट ना कर पाएँ तो हो सकता है कि ये पॉसिबल। इसलिए मनी को कैलकुलेट करने के कारण, मेजर करने के कारण, अकाउंटिंग करने के कारण हमें टैक्स मिलते हैं। तो पूरा पब्लिक फाइनेंस किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, हमारे अकाउंटिंग पर। ठीक उसी तरीके से जो क्लाइमेट है, जो climatechange का इशू है, वो पूरा का पूरा किस पे डिपेंड कर सकता है, ये जो पूरी की पूरी इकोनॉमी है, जो कार्बन इकोनॉमी, वो बदल सकती है अगर हम अकाउंटिंग सिस्टम लेके आते हैं तो। ठीक, उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप टैक्स लगा सकते हो। जैसे आईटी टैक्स भरे जा रहे हैं उसी तरीके से कार्बन टैक्स भरे जाएँगे। अगर मान लीजिए आउटफ्लो ज़्यादा है, इनफ्लो कम है, तो आपको कार्बन टैक्स पे करना पड़ेगा। सरकार आपको क्या करेगी, टैक्स लगाएगी, कॉर्पोरेट टैक्स बढ़ जाएगा। ठीक है, आपने मान लीजिए कॉर्पोरेट ने क्या किया, जो ग्रीन हाउस एमिशन है उसको बढ़ा दिए और ऐसी कोई टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं की जिससे इनफ्लो हो रहा है, तो आपके ग्रीन हाउस जो आउटफ्लो होगा वो ज़्यादा होगा और उस पर आपको क्या होगा, टैक्स लगाया जाएगा। उसके थ्रू सरकार आपसे क्या लेगी, पैसे लेगी। समझ में आया क्या? उसके बाद आप प्रोग्रेसिव टैक्सेस लगा सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल जो पेट्रोल है, कंज्यूमर जो यूज़र है, है ना, अगर हम उसका ट्रेस कर सकें एवरेज कितना वो यूज़ करता है पेट्रोल, तो उससे जो ग्रीन हाउस गैस आउटफ्लो होगा और इनफ्लो होगा वो हमें पता चल जाएगा। तो हम लोग एवरेज जो बायर होंगे उन पे टैक्स ना लगाते हुए जो ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं किसको, पेट्रोल को, उन पे जो है टैक्स लगाएँ। तो जैसे जैसे कार्बन का यूसेज बढ़ेगा तो हम टैक्सेस क्या करेंगे, प्रोग्रेसिव टैक्सेस लगा पाएँगे। तो हमारी जो अकाउंटिंग सिस्टम है वो बहुत जो है रिवॉल्यूशनरी हो सकता है और ये सब आपको बेनिफिट मिलेंगे। तो आने वाले समय में हो सकता है कि हम सिर्फ जीडीपी को बढ़ाने के साथ-साथ एक कार्बन जीडीपी भी कैलकुलेट करें जिसको कम करने की बात की जाए हर कंट्रीज़ के द्वारा। ठीक है, तो जो कार्बन जीडीपी है वो क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, और जो मॉनेटरी टर्म्स में जीडीपी है वो क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए। तो ये हमारा बेसिकली क्या था, नेशनल कार्बन अकाउंटिंग सिस्टम था, और ये आपका सॉल्यूशन हो सकता है। होपफुली आपको ये चीज़ें सारी की सारी समझ में आ गई होगी। ठीक है, thank you and enjoy your day.